पतनी को लेके बात चल लेके क्या है तलाक का मामला उसको लेके क्या क्या है नो कमेंट्स आज इन सब मैटर पे हम लोग बात न करें तो बेटर दुसरे खुशी के महाल में आये हैं तो इस पे हम लोग बात में बात करेंगे पावस्टार पवन सिंग विवादों से कितना भी दूर क्यों न भागे लेकिन विवाद उन्हें अपना पक्का और सच्चा दोस्त मानते हैं तब ही तो पवन सिंग का साथ कभी नहीं छोड़ते खेर आज हम आपसे बात करेंगे पवन सिंग और जोती सिंग के तलाक के बारे में लेकिन आपको बता दे कि कल जब निरहुआ के नामांकन में आजम गड़ गये हुए थे पवन सिंग तो वहां पर एक रिपोर्टर ने उनसे और जोती से जुड़े हुए कुछ सवाल पूछ लिए लेकिन मानना पड़ेगा पवन सिंग को हमोमन स्टार ऐसे सवालों से भड़क जाते हैं और वहां से चलते बनते हैं लेकिन जिस अंदाज में पवन सिंग ने इन सब चीजों को अपने तरफ से उत्तर दिया है अपने जिस तरह से जिस अंदाज में इसे बया किया है वो काभिले तारीफ इसलिए कहा जाएगा कि हसता हुआ मुस्कुराता हुआ चेहरा है पवन सिंग का और रिपोर्टर ने जैसे ही पूछा कि पत्नी से इन दिनों आपका मैटर चल रहा है तलाग की बाते चल रही है इस पे क्या कहना चाहेंगे तो मुस्कुराते हुए पवन सिंग ने कहा नो कमेंट आज माहौल कुछ और है बात उस पर करेंगे और ये कहते हुए मुस्कुराते हुए पवन सिंग इसमें बकायदाद देखे जा सकते हैं यानि कि वो जमाना गया जब पवन सिंग बहुत गुससे में हो जाया करते थे और ऐसे सवालों से जैसे कि करने का तरीका भी पवंसिंग के पास आ रहा है पर्सनल चीजों पर किस तरह से रियक्ट करना चाहिए पवंसिंग बहुत ही बहतरीन ढंग से रियक्ट कर रहे हैं खैर वैसे बोचपरी जगत की हाट और मस्ता आले दार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल जब डिल्यू करने करना था मुल्द करना चाहिए लागए ओलाुलेए भी जब जव रहहे हैंग को देख़ रियक्ट करना लाए — जह सोएफ करना था रात्कुल्स हाओ